दोस्तों, मध्य प्रदेश का ओरिजिनल bijli bill download करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन का ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है। सबसे पहले आप सर्च करेंगे एम पी ई जेड, यहाँ पे हम सर्च कर रहे हैं, इसी प्रकार से आप लोगों को सर्च करना है। इसके बाद सिंपली आप लोगों को सर्च के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे सर्च रिजल्ट आ चुका है। यहाँ पे आना है आप लोगों को pay your L T and H T bill का ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये जो फर्स्ट लिंक है इस पे आप लोगों को क्लिक नहीं करना है। यहाँ पे जो सेकंड लिंक है यहाँ पे आप देख सकते हो pay your L T H T bill, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे तीन सेक्शंस हैं जिसमें से आप लोगों को ये बीच वाले सेक्शन में आ जाना। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो pay your low tension L T bill, यहाँ पे आप लोगों को आना है और यहाँ पे view and pay your L T bill, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप लोगों के सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे I V R S number डालने का यहाँ पे ऑप्शन है। तो यहाँ पे आप लोग अपने आ, bijli bill में जो भी I V R S number होता है आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के bijli bill में। सो यहाँ पे आप लोगों को I V R S number लेकर आप लोगों को यहाँ पे सिंपली यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद यहाँ पे I am not a robot का ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है, तो ये ब्लू टिक लग जाएगा जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को ये जो कैप्चा कोड देखने को मिल रहा है जिसमें capital D capital R small Y E three and F देखने को मिल रहा है, इसे आप लोगों को यहाँ पे एज it is लिख देना है, जैसा यहाँ पे दिया गया है सेम यहाँ पे आप लोगों को लिख देना है। यहाँ पे हमने I V R S number enter कर दिया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, हालांकि मैंने इसे ब्लर कर दिया है। और यहाँ पे I am not a robot का ऑप्शन पे आप देख सकते हो यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पे हमने कैप्चा कोड को यहाँ पे इंटर कर दिया है। इसके बाद सिंपली हम क्लिक टू प्रोसीड का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक टू प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करते ही इनवैलिड कैप्चा शो होता है, इसे आप ओके कर देंगे, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज में आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा कंज्यूमर इंफॉर्मेशन, I V R S, यहाँ पे कंज्यूमर नेम, यहाँ पे कंज्यूमर एड्रेस, बिल मंथ आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा अप्रैल का है। इसके जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पे मोबाइल नंबर, इसके बाद Email address आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे बिल इशू डेट आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि 5 मई को यहाँ पे ये जो बिल है ये इशू किया गया है। और लास्ट डेट जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा कि लास्ट डेट कब है इसे पे करने का, तो 19 मई इसका लास्ट डेट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इसके जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पे बिल अमाउंट भी देखने को मिलेगा जो कि पंद्रह सौ सत्रह रुपये है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसके जस्ट नीचे लेट पेमेंट सब चार्जेस आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो कि जीरो जीरो है। इसके बाद नेट पेएबल अमाउंट आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पे डाउनलोड बिल के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप जो है बिल भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम जो है bijli bill भी डाउनलोड करके देख लेते हैं। यहाँ पर आप जैसे ही डाउनलोड बिल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आपके फ़ोन में डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा पीडीएफ के रूप में। आप इसे ओपन करके देख सकते हैं, ये ओरिजिनल कॉपी है आपके बिल का।
अगर आपको कभी भी लगता है कि आपका बिजली बिल काफ़ी ज़्यादा आ गया है तो आप इसका प्रिंट आउट निकलवा के इसे आप जो है बिजली ऑफिस जा सकते हैं और एक्सक्यूज़ कर सकते हैं कि मेरा बिजली बिल ज़्यादा आया हुआ है, और इस प्रकार से आप लोग जो है अपना ओरिजिनल bijli bill download कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के और भी अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।